दिल्ली की सांसद ने दिखाया घरों में जहरीला पानी। दिल्ली में एक सांसद स्वाति मालीवाल ने शहर राज्य में जहरीले पानी की आपूर्ति का वीडियो साझा किया है। सुश्री मालीवाल ने दिल्ली के द्वारका निर्वाचन क्षेत्र का दौरा किया और दिल्ली के घरों में दिए जा रहे काले और गंदे पीले पानी के नमूने एकत्र किए और दिखाए। उन्होंने शनिवार 2 नवंबर को अपने ट्विटर हैंडल पर निवासियों के साथ बातचीत के वीडियो साझा किए। दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री, सीएम और आम आदमी पार्टी, आप के सर्वोच्च नेता अरविंद केजरीवाल की आप पार्टी से ताल्लुक रखने वाली मालीवाल ने कहा कि आप सरकार ने स्थानीय निवासियों को उस नरक में मरने के लिए छोड़ दिया है जो दिल्ली बन गई है। चूँकि केजरीवाल दिल्ली की शराब नीति से जुड़े बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार और धन शोधन घोटाले में आरोपियों में से एक हैं, इसलिए उन्हें कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों के तहत इस्तीफा देना पड़ा था, जिसने फैसला सुनाया था कि वह दिल्ली के सीएम के रूप में काम नहीं कर सकते। अब केजरीवाल ने आम आदमी पार्टी की एक महिला को मुख्यमंत्री बनाने के लिए चुना है, जो दिल्ली की समस्याओं से अनजान है और सीएम की कुर्सी पर परजीवी की तरह बैठी है। सुश्री मालीवाल ने कहा कि सीएम मैडम इस गंदे पानी को पी सकती हैं, स्नान कर सकती हैं या घातक प्रदूषित पानी से अपने पापों को धो सकती हैं, जो वह दिल्ली के घरों में भेज रही हैं। एक वीडियो में सुश्री मालीवाल को महिला सीएम के निवास के बाहर दिखाया गया है, जहां उन्होंने घरों से एकत्र किए गए गंदे पानी को गिरा दिया था। वास्तव में दिल्ली में अपने शासन के पिछले दस वर्षों के दौरान केजरीवाल और उनके आप सहयोगियों ने दिल्ली को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। चूँकि आपके कई नेता अपराध और भ्रष्टाचार के बड़े मामलों में आरोपी हैं, इसलिए उन्होंने अदालतों से जमानत पाने और जेल से बाहर आने के लिए कुछ प्रभावशाली वकीलों के साथ सांठगांठ की। हाल ही में एक film the living hell 2024 documentary on Delhi disaster आप सरकार के राजनेताओं के भ्रष्टाचार को उजागर करती है, जो व्यक्तिगत लाभ के लिए सार्वजनिक संपत्ति को लूटने पर तुले हुए हैं।
यह केवल दिल्ली में ही नहीं है, बल्कि मुख्यमंत्री भगवंत मान के नेतृत्व में पंजाब में आप सरकार भी समान रूप से कुख्यात है और लोगों के जीवन के साथ खिलवाड़ कर रही है। पंजाब में स्थानीय निवासी और पर्यावरण कार्यकर्ता बूढ़ा नाला, पुरानी जलधारा को साफ करने और प्रदूषित कारखानों को हटाने के लिए नियमित रूप से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि बूढ़ा नाला जहरीले पानी का एक प्रमुख स्रोत है जो लुधियाना और उसके आसपास के लोगों में कैंसर सहित घातक बीमारियां फैला रहा है। लेकिन लापरवाह भगवंत मान सरकार, जो कई मुद्दों पर लोगों से झूठे वादे कर रही है, पंजाब में लोगों के जीवन और अधिकारों को बचाने के लिए कोई कदम नहीं उठा रही है। दिल्ली में कई लोगों का मानना है कि केजरीवाल और आपके अन्य नेता नागरिकों की सेवा नहीं कर सकते। आज दिल्ली के तीन करोड़ लोग बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार, घातक प्रदूषण, खस्ताहाल स्कूली शिक्षा प्रणाली और ध्वस्त स्वास्थ्य सेवा बुनियादी ढांचे के नीचे दब गए हैं। जबकि दिल्ली में पानी की कमी जारी है, लोगों को बिजली का उपयोग करने के लिए भारी शुल्क देना पड़ता है जो नियमित रूप से घरों में नहीं आ रही है। जैसा कि दिल्ली विधानसभा चुनाव 2025 में पहले कुछ महीनों में होने की उम्मीद है, अगर केजरीवाल की पार्टी सरकार बनाने के लिए फिर से जीतती है तो यह दिल्ली के लोगों के लिए एक भयावह आपदा और बड़ी समस्या होगी। इस वीडियो स्टोरी की पटकथा और निर्माण Rakesh Raman ने किया है, जो एक राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता पत्रकार और मानवीय संगठन आरएमएन फाउंडेशन के संस्थापक हैं। आजकल वह कई समाचार साइटों पर अपनी वैश्विक समाचार सेवाएं चला रहे हैं, जो राजनीति, व्यवसाय, प्रौद्योगिकी, मनोरंजन और शिक्षा जैसे विषयों को कवर करते हैं। इससे पहले वह द फाइनेंशियल एक्सप्रेस के लिए नियमित रूप से एक विशेष संपादन पृष्ठ कॉलम लिख रहे थे, जो द इंडियन एक्सप्रेस समूह का एक दैनिक व्यापार समाचार पत्र है। वह संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन यूएनआईडीओ के माध्यम से एक डिजिटल मीडिया विशेषज्ञ के रूप में संयुक्त राष्ट्र यूएन से भी जुड़े थे, ताकि व्यवसायों को ब्रांड मार्केटिंग और व्यवसाय विकास के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग करने में मदद मिल सके। आप इस वीडियो के तहत दिए गए संबंधित लिंक देख सकते हैं और अधिक जानकारीपूर्ण वीडियो देखने के लिए RMN YouTube channel की सदस्यता ले सकते हैं। धन्यवाद।